Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो आज की क्लास में कल हमने देखिए पहले क्या देखा था, हमने relation between torque and angular momentum देख लिया था। आज उसके आगे हम चैप्टर को कंटिन्यू करते हैं। क्या है चैप्टर हमारा, देखिए क्वेश्चन नंबर 24 आपके सामने दिखाई दे रहा है। Prove that the rate of change of total angular momentum of a system of a particle about a reference point is equals to total torque acting on the system. ठीक है, ये कह रहा है कि rate of change of angular momentum. कल आपने जो देखा था वो किसका देखा था, पार्टिकल का देखा था। एक पार्टिकल जो था मूव कर रहा था, कल आपने उसका सीन देखा था और आपको हमने बताया था कि जो पार्टिकल यदि मूव कर रहा है तो उस पार्टिकल के लिए आपके पास क्या बना था, tau is equals to D L by D T. क्यों बेटा, बना था कि नहीं बना था? यही बना था ना कि जो टॉर्क होता है वो rate of change of angular momentum के इक्वल होता है। क्लियर थी ये सारी चीजें? Torque equals to D L by D T के इक्वल होता है। बट ये हमने किसके लिए डिस्कस किया था? ये हमने डिस्कस किया था एक पॉइंट के लिए। बोलो क्लियर है बेटा? बट अब इस चीज को हम किसके लिए डिस्कस करने वाले हैं? इसको हम डिस्कस करने वाले हैं एक रिजिड बॉडी के लिए। तो देखिए ये एक रिजिड बॉडी है और इसका ये एक्सेस है, एक्सेस ऑफ रोटेशन। तो एक्सेस ऑफ रोटेशन के अबाउट घुमाने के लिए आप इस बॉडी के ऊपर क्या लगाएँगे? आप इस बॉडी के ऊपर टॉर्क लगाएँगे। ओके, आप इस बॉडी के ऊपर क्या लगाएँगे? टॉर्क। तो जो टोटल टॉर्क होगा, torque total is equals to D by D T किसके होगा? एल टोटल। ये क्लियर हुआ कि नहीं हुआ बेटा? टोटल टॉर्क जो होगा वो D L by D T, rate of change of momentum, किसके इक्वल होगा? एल टोटल के। एल टोटल मतलब बेटा इसके अलग-अलग पार्टिकल, इसके अलग-अलग पार्टिकल जब रोटेट करेंगे बेटा, आपको बताया था मैंने कि जब ये रोटेट करेगा तो इसके अलग-अलग पार्टिकल अपने अलग-अलग सर्कुलर मोशन परफॉर्म करेंगे। बोलो यस कि नो? तो किसी का linear sorry angular momentum L one generate हुआ, किसी का क्या जनरेट हुआ? एल टू। हालाँकि जनरेट सारे एक ही डायरेक्शन में होंगे। सो आप क्या कह सकते हो, total torque जिसको आप टोटल एक्सटर्नल टॉर्क भी कह सकते हैं, क्योंकि टॉर्क एक्सटर्नल ही अप्लाई होगा। This is equals to L one plus L two plus L three plus dot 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 L N. Clear कि नॉट क्लियर? हम्म, तो इस चीज का डेरिवेशन हम यहाँ पे करने वाले हैं। Relation between torque and angular momentum for a system of particle. तो अगर हमारे पास बहुत सारे पार्टिकल का लेके एक सिस्टम बनाया गया है, कल किसके लिए डिराइव किया था, मैं बार-बार बोल रहा हूँ इस बात को कि कल हमने ये जो काम किया था ये हमने एक पॉइंट के लिए किया था, एक पॉइंट मास के लिए। क्लियर? हाँ, आज ये जो बात कर रहे हैं हम बेटा, ये सिस्टम ऑफ पार्टिकल के लिए कर रहे हैं। तो लिखा है consider system of n particle let tau one, tau two, tau three, tau n. बेटा सब पे टॉर्क लगेगा, क्योंकि जब आप एज अ कंप्लीट बॉडी आप किसी को घुमा रहे हैं तो बेटा एक सब पे टॉर्क लगेगा। बोलो यस कि नो? हाँ, एक कंप्लीट बॉडी पे आप टॉर्क लगा रहे हैं तो सब पे टॉर्क लगेगा। Let tau one, tau three, tau n, tau n be the torque acting on these particle about a fixed point and L1, L2, L3, Ln be the angular momentum of these particle about the same point. इनका एंगुलर मोमेंटम है सबका, है ना? तो एंगुलर मोमेंटम की डायरेक्शन मैंने आपको बताई है, वो तो सबकी सब एक ही डायरेक्शन में जनरेट होगी क्योंकि एक्सियल वेक्टर होता है तो अपवर्ड ही जाएगा अगर एंटी क्लॉकवाइज मूवमेंट है पार्टिकल्स का तो। Clear? The total torque include internal torque and external torque, but total internal torque is zero because due to the mutual interaction of particle which is equal and opposite. So the total torque is equal to the external torque. मतलब आपको बस ये लाइन याद रखनी है कि टोटल टॉर्क के रूप में केवल एक्सटर्नल टॉर्क काम करता है। So torque total equal to torque external and total angular momentum जो हो जाएगा L one, L two, L three, L N हो जाएगा। So torque external equals to D L by D T. यही मैंने आपको बताया कि जो टोटल टॉर्क होगा वो सारे एंगुलर मोमेंटम के सम का, यानी कि नेट एंगुलर मोमेंटम का टाइम डेरिवेटिव होगा। ठीक है बेटा, ये तो क्या किया इसमें हमने, इसी फॉर्मूले को एक हमने बल्क बॉडी के लिए, एक रिजिड बॉडी के लिए बेटा पढ़ लिया। कहिए क्लियर कंसेप्ट बेटा आपके? ये लास्ट वाली लाइन ध्यान रखिए, thus the rate of change of total angular momentum of a system of particle. कल आप सिस्टम ऑफ पार्टिकल नहीं बोल रहे थे, the total rate of change of momentum, rate of change of angular momentum of a system of particle about a fixed point is equals to total external torque producing on the system about that point. Clear?
चलिए रिजिड बॉडी की बात करते हैं। रिजिड बॉडी क्या होती है? इसके पहले भी हालाँकि मैंने रिजिड बॉडी आपको बताई है, एक ऐसी बॉडी जिसके दो पॉइंट के बीच का डिस्प्लेसमेंट कभी वेरिएबल बदलता नहीं है अगर आप उस पर फोर्स लगा रहे हैं। हाँ, मतलब यदि आप धक्का मार रहे हैं इस पॉइंट से तो इसके और इसके बीच के पार्टिकल बिल्कुल नहीं बदलेगा, मतलब ठोस एकदम बॉडी। ओके, हम्म, ठीक है ना। पार्टिकल डू नॉट चेंज, है ना। सो लिखा है the distance between different particle do not change even though they move. इसका मतलब समझो, जैसे आपके पास में कोई डंबल है, ये कोई डंबल है, ठीक है, जिम वाला डंबल है भाई साहब। अब आपने एक पार्टिकल जिम वाले डंबल का ये है और एक पार्टिकल ये है। अगर आपने जिम वाले डंबल को जोर से दबा दिया तो ये जिम वाला डंबल जो है खसक करके खिसक करके यहाँ आ गया बेटा। बोलो क्लियर कि नॉट क्लियर? मतलब अपनी पोजीशन से भले ही खिसक गया, मगर वो जो दो पार्टिकल थे उनके बीच की रिलेटिव डिस्टेंस वही की वही रहेगी। पहले भी डी थी, अब भी डी रहेगी। समझ में आया कि नहीं आया? तो ये कह रहा है इवन दो दे मूव, अगर वो मूव भी कर जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, डिस्टेंस वही बनी रहेगी दोनों पार्टिकल के बीच। Under the influence of an external force a rigid body can execute two kind of motion. देखो बेटा, अगर आप एक्सटर्नल फोर्स लगा रहे हो तो रिजिड बॉडी के दो तरीके के मोशन है बेटा। पहला ट्रांसलेशनल मोशन, अभी आपने देखा बेटा ये जो मोशन था ये आपने फोर्स लगाया है, ये फोर्स स्लाइडिंग फोर्स है तो बॉडी खिसक गई, इसको क्या बोलते हैं बेटा? ट्रांसलेशनल मोशन। कौन सा मोशन है बेटा ये? हाँ, translational motion. It is also called translatory motion. But बेटा यदि आप इस पर एक ऐसा फोर्स लगाएँ इस तरीके से, ये डंबल रखा हुआ है और आप इस पे इस तरीके से फोर्स लगाएँगे, ठीक है ना, तो क्या होगा, ये बॉडी घूमना शुरू कर देगी। मतलब ट्रांसलेशनल के साथ साथ rotational motion भी आप क्रिएट करा सकते हैं। बोलो क्लियर बेटा? हाँ, अब देखो बेटा यहाँ से हम बात करते हैं इक्विलिब्रियम की। तो बेटा किसी बॉडी में, किसी रिजिड बॉडी में दो तरीके के इक्विलिब्रियम इस्टेब्लिश हो सकते हैं। पहला होता है बेटा ट्रांसलेशनल इक्विलिब्रियम, ये हमने बहुत पढ़ा है बेटा। अगर सारे फोर्सेस का सम, एक्सटर्नल फोर्सेस का सम बेटा जीरो होगा, if resultant of all external force acting on a body is zero, then this is called the body is said to be in translational equilibrium. तो बेटा नोट कर लीजिए कि यहाँ पे जितने भी एक्सटर्नल फोर्सेस होते हैं उनका सम कितना होता है बेटा? जीरो।
मतलब क्या कह सकते हो, अगर बैलेंस्ड फोर्स एक्ट करते हैं, हाँ बैलेंस फोर्स अगर एक्ट करते हैं तो बॉडी पे लगने वाला नेट फोर्स कितना हो जाएगा? ज़ीरो। और बेटा नेट फोर्स अगर ज़ीरो होता है तो उसको हम बोलते हैं कि जो बॉडी है वो ट्रांसलेशनल इक्विलिब्रियम में है। ठीक है बेटा, तो ये जो बॉडी है ट्रांसलेशनल इक्विलिब्रियम में है। क्लियर कि नॉट क्लियर? हाँ बेटा दूसरी चीज समझो, रोटेशनल इक्विलिब्रियम। आपने ट्रांसलेशनल इक्विलिब्रियम के लिए क्या देखा? आपने ट्रांसलेशनल इक्विलिब्रियम के लिए देखा कि F net equal to zero. Rotational equilibrium के लिए क्या बात होगी बेटा? Torque net equal to zero, यानी कि बॉडी पर लगने वाले सारे टॉर्क का सम कितना होगा बेटा? ज़ीरो होगा। तब बॉडी जो होगी रोटेशनल इक्विलिब्रियम में होगी, ठीक है ना। तब बॉडी जो होगी रोटेशनल इक्विलिब्रियम में। मैं उसी केस की बात कर रहा हूं जब आप एक वेइंग बैलेंस में ये यहाँ पे ये पिवॉट है और पिवॉट के अबाउट आप दो पॉइंट जोड़ देते हैं ऐसे, और अगर ये बिल्कुल सेंटर पे रुका हुआ है मतलब ये रोटेशनल इक्विलिब्रियम पे। क्यों? क्योंकि net torque equal to zero होगा। ये वाला कैसा देगा बेटा? ये वाला इसको देगा क्लॉकवाइज टॉर्क, और ये वाला कैसा देगा बेटा इसको? ये देगा एंटी क्लॉकवाइज टॉर्क। अगर clockwise torque anti clockwise torque के इक्वल है बेटा, बोलो यस, तो नेट टॉर्क कितना हो जाएगा? ज़ीरो। तो नेट टॉर्क ज़ीरो होने से ये बॉडी किसमें कहला जाएगी? इक्विलिब्रियम में कहला जाएगी। कौन सा इक्विलिब्रियम? रोटेशनल इक्विलिब्रियम। क्लियर है? और अगर बॉडी रोटेशनल इक्विलिब्रियम में है <clears throat> तो यहाँ पे एंगुलर एक्सेलरेशन कितना हो जाएगा बेटा? ज़ीरो। क्यों? ठीक है ना, एंगुलर एक्सेलरेशन कितना हो जाएगा? ज़ीरो। क्लियर? जैसे यहाँ पे नेट एक्सेलरेशन ज़ीरो होता था तो वहां पे लीनियर एक्सेलरेशन था, और यहाँ पे इसका भाई कौन सा है बेटा? Angular acceleration. क्लियर हो रहा है कि नहीं हो रहा है? सो बेटा torque external equal to zero, और टॉर्क एक्सटर्नल को मैं क्या लिख सकता हूँ बेटा? Sigma R into sigma F, क्योंकि आपको मैंने बताया है कि sigma torque equal to sigma, मैंने ये बताया था आर इंटू एफ। क्लियर आ गया? तो इसको आप ब्रेक कर दीजिए, तो this is equal to sigma R into sigma F equal to zero. तो अगर <clears throat> बॉडी रोटेशनल इक्विलिब्रियम में है तो उस पर लगने वाले टॉर्क का रिजल्टेंट कितना होगा? जीरो होगा। The resultant of the forces, sorry, resultant of the torques due to the all forces acting on the body about any point must be zero. Clear हो गया? हाँ, अदरवाइज बॉडी रोटेशनल इक्विलिब्रियम में नहीं होगी, और रोटेशनल इक्विलिब्रियम नहीं होगी तो क्या जनरेट होगा बेटा? एंगुलर एक्सेलरेशन जनरेट हो जाएगा। क्लियर?
एनी प्रॉब्लम? चलिए अब बात करते हैं बेटा अपने अगले टॉपिक की, define moment of inertia of a body. आपने इनर्शिया बहुत पढ़ा है, मैंने आपको याद करें आप इनर्शिया, तो उस इनर्शिया आज समय आ गया है इनर्शिया पर थोड़ी और बात करने की। और आप एक समय था मुझसे आप पूछते थे सर ये मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होता है, इस पर हमारी भारी डिबेट भी हुई थी इनर्शिया और मोमेंट ऑफ इनर्शिया को लेकर के, याद है उस समय? हम्म, तो मैं ये कह रहा था कि अभी इस पर ध्यान मत दीजिए, क्योंकि उस समय हम पहले पार्ट पे थे, फिजिक्स स्टार्ट ही हुई थी। तो इनर्शिया एक्चुअली बेटा कंटेक्स्ट बेस है। जब हम लोग पढ़ रहे थे मैकेनिक्स या लीनियर, लीनियर मैकेनिक्स कह लो या इस काइनेमेटिक्स कह लो, तो वहाँ पे इनर्शिया का नाम था बेटा लीनियर इनर्शिया, लीनियर इनर्शिया। दूसरा, अब यहाँ पे जो इनर्शिया का नाम है बेटा उसका नाम है रोटेशनल इनर्शिया, और रोटेशनल इनर्शिया का ही दूसरा नाम है मोमेंट ऑफ इनर्शिया। बोलो क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? इसी का दूसरा नाम है moment of inertia. Linear inertia आपको क्या जानकारी देता था, क्या पढ़ाई थी मैंने इनर्शिया की definition? The property of a body which opposes in change of its state. किसी बॉडी का वो नेचर, वो गुण जो इसके चेंज ऑफ स्टेट में, चेंज ऑफ स्टेट का अपोज करे, मतलब स्टेट को चेंज ना होने दे। अगर बॉडी रेस्ट में है तो वो रेस्ट में ही रहना चाहती है, अगर बॉडी यूनिफॉर्म मोशन में है तो वो यूनिफॉर्म मोशन में ही रहना चाहती है। इस नेचर को हम क्या बोलते हैं? इनर्शिया बोलते हैं। बोलो क्लियर कि नॉट क्लियर? हाँ, और इनर्शिया को हम किससे मेजर करते थे? मास से। जिसका जितना ज्यादा मास होगा उसका उतना ज्यादा इनर्शिया होगा। ये बात हो रही थी लीनियर इनर्शिया की। अब मोमेंट ऑफ इनर्शिया देखो, मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या है? घूमने का इनर्शिया, घूमने का इनर्शिया। अगर कोई बॉडी रुकी हुई है तो वो घूमना नहीं चाह रही है, तो वो रुकी ही रहेगी, मतलब रेस्ट में ही रहेगी। और अगर आपने टॉर्क लगा के इस बॉडी को घुमा दिया तो ये बॉडी घूमते ही रहना चाहती है, तो ये बॉडी फिर रेस्ट में नहीं आना चाहती है, फिर ये घूमते ही रहना चाहती है। तो यहाँ पर टेंडेंसी क्या हो रही है कि अगर हम रेस्ट में हैं तो रेस्ट में ही रहेंगे, और अगर हम घूम रहे हैं तो घूमते ही रहेंगे। ये जो टेंडेंसी कहलाती है बॉडी की, ये कहलाती है रोटेशनल इनर्शिया। बोलो क्लियर कि नॉट क्लियर?
जैसे बेटा आप कोशिश करो, आप अपने एक्सिस पे खड़े होकर के, एक्सिस पे खड़े होकर के, बचपन में ऐसी हरकतें करते हैं बच्चे, ये खड़े होकर के बचपन में अपनी जगह पे ही जोर से घूमना शुरू कर देते हैं, फिर थोड़े देर के इसको घूमना शुरू करेंगे अपनी जगह पे। आप देखिए, आप घूमते घूमते एकदम से स्टॉप नहीं, नहीं हो सकते हो। बोलो हो सकते हो क्या? हाँ, यदि आपने कोई फिरंगी घुमाई है या स्पिनर आपने घुमाया है तो आप देखिए स्पिनर एकदम सटाक से नहीं रुकेगा, बिल्कुल आराम आराम से आकर के रुकेगा। बोलो रुकेगा कि नहीं रुकेगा? हम्म, मतलब अगर वो रोटेशन में है, अगर वो रोटेशन में है तो वो रोटेशन में ही रहना चाहता है। क्लियर हो गया? वहाँ पे क्या था? If a body is at rest it tends to be in rest, if a body is in uniform motion then it tend to be in uniform motion. Here if a uh, body is in rest it will tend to in rest. If a body is in <clears throat> rotational motion, okay clear, तो वो किसमें रहना चाहती है? वो यूनिफॉर्म रोटरी मोशन में ही रहना चाहती है। तो ये जो नेचर है, इस नेचर को आप बोलते हैं क्या? Moment of inertia. Clear कि नॉट क्लियर? बेटा आपने देखा होगा कि एक छोटा पंखा, एक बड़ा पंखा। <clears throat> अब मैं मोमेंट ऑफ इनर्शिया के कंपैरिजन की बात कर रहा हूँ कि किसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया ज़्यादा है। आपने देखा होगा कि जो छोटा पंखा होता है, जो छोटी-छोटी दुकानों में खासकर चेंज रूम वगैरह में लगा रहता है, छोटे-छोटे जो कंपार्टमेंट होते हैं उनमें लगा रहता है, ये छोटा पंखा हल्का सा, दो पंखी या तीन पंखी वाला, बहुत ही छोटा सा। इसको जब आप ऑन करते हो तो बड़ी तेजी से ये फर्र से गति पकड़ता है, मतलब जीरो पे था और बड़ी जल्दी से ओमेगा हाई स्पीड पे आता है। और जैसे ही आप इसको ऑफ करते हो तो ओमेगा हाई स्पीड से फटाक से जल्दी जीरो पे आ जाता है। बोले यस और नो? मतलब ये बहुत ही रेडियली अपनी एंगुलर वेलोसिटी को चेंज कर रहा है। तो बताइए मुझे श्योर दिमाग लगा के कि इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कम है कि ज्यादा है? बोलिए क्या कह रहा है मन आपका, इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कम है कि ज्यादा है? मास की बात मत करो, मोमेंट ऑफ इनर्शिया की बात करो। हाँ कम, कम होगा भाई, इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कम होगा। हाँ, क्योंकि जल्दी से सेट हो रहा है। अब देखिए दूसरा पंखा बड़ा वाला, बड़ा वाला पंखा जो आपके घरों में लगा रहता है। जब आप बड़े वाले पंखे को ऑन करते हैं तो कंपैरेटिवली बेटा ये जो पंखा होता है ज़ीरो से ओमेगा हाई स्पीड तक जाने में ज़्यादा टाइम लेता है। लेता है कि नहीं लेता? बोलिए इसको नो। ज़्यादा टाइम लेता है। और जब आप इसको ऑफ करते हैं तो ऑन करने में भी ज़्यादा टाइम लेता है। और जब आप इसको ऑफ करते हैं तो आपके पास ओमेगा से हाई स्पीड से ज़ीरो में आने में देखते हो, जब बंद कर देते हो स्विच तब भी एक राउंड, दो राउंड, तीन राउंड, एकदम से फटाक से नहीं रुकता। बोलो यस और नो। तो यहाँ भी ये ज़्यादा टाइम लेता है, मतलब इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या है, ज़्यादा है। क्लियर कि नॉट क्लियर? हाँ, तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया को हम आई से शो करते हैं। किसे शो करते हैं? आई से। तो इसका आई क्या होगा? इसका आई लेस होगा और इसका आई क्या होगा? मोर होगा। समझ में आया? तो कहीं ना कहीं ये चीज समझ में आ रही है कि मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो होता है वो किस पे डिपेंड करता है? मास पे। इसका मास कम है तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया कम है, और इसका मास ज़्यादा है तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया ज़्यादा है। क्लियर? हाँ, तो ये तो फीलिंग वाली बात हो गई मोमेंट ऑफ इनर्शिया की। अब मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालते कैसे हैं? तो निकालते कैसे हैं भाई, जरूरी ये है किसका निकालते हैं। तो पहले मोमेंट ऑफ इनर्शिया की डेफिनेशन देख लेते हैं बेटा। मोमेंट ऑफ इनर्शिया की डेफिनेशन क्या होती है? तो नेचर वाइज तो मैंने आपको बत, बता दिया कि कोई चीज जो है अगर घूमने का, रेस्ट से घूमने का जो अपोज करती है, या घूम रही है तो अपने घूमने में चेंज का जो अपोज करती है, उसके इस नेचर को हम क्या बोलते हैं? Moment of inertia. समझ में आया कि नहीं आया? हम्म, क्लियर? हम्म, मतलब कोई चीज अगर घूम रही है ना तो वो अब रेस्ट में आने में भी बहुत टाइम लेगी, दिक्कत लेगी। तो वो क्यों? क्योंकि उसके मोमेंट ऑफ इनर्शिया के कारण। श्योर, अगर आप भी अपने हाथ फैला करके, अगर आप भी अपने हाथ को फैलाइए और अगर एक ही पॉइंट पर घूमना शुरू कर दीजिए बहुत तेजी से, तो आप देखिएगा आपको रेस्ट में आना इतना आसान नहीं रहेगा कि आप फट से पैर रोक दें और आप रेस्ट पे आ जाएं, कभी नहीं। आपको बड़े आराम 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 से रेस्ट में आना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि उस समय आपका मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो आपको रोटेशन मोशन में सेट कर चुका है वो आपके रेस्ट में आने का अपोज करेगा। समझ में आया क्या बेटा?
हाँ, देखिए एक्चुअली ट्रेडमिल में बेल्ट सेट होता है रोटेशन में बेटा, आप नहीं होते हो। ट्रेडमिल में जो आप सेट होते हो वो एक्चुअली लीनियर इनर्शिया है। If a body is in uniform motion it continue it in in uniform motion. समझ में आया? तो वहाँ पे लीनियर इनर्शिया काम कर रहा होता है, क्योंकि आप ट्रेडमिल में अपने आप को प्रिटेंड क्या करते हो कि आप एक सीधे रास्ते पे दौड़ रहे हो। से यस और नो? हेलो, क्लियर है? हाँ, बट यहाँ पे आप यदि घूम रहे हो, ठीक है ना, तो भी आप अपने आप को नहीं रोक पाओगे एकदम से कि आपने पैर रखा और आप बोले परेड थम, आप और वहीं पर बिल्कुल रुक जाएँ, संभव नहीं है। क्लियर कि not clear? Because you are in rotational motion. अरे भाई बिल्कुल समझो आप कि अगर आप बहुत तेजी से वो अपने पार्क वाला झूला झुला रहे हो, ये देखिए साहब, ये आपका पार्क वाला झूला झूल रहा है और एक ये यूनिफॉर्म मोशन में सेट हो चुका है। बोलिए यस कि नो? तो ये बताइए ये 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 झूला क्या कर चाहता है? ये यूनिफॉर्म मोशन में ही रहना चाहता है कि ये रुकना चाहता है? हम्म, ये यूनिफॉर्म मोशन में ही रहना चाहता है। अगर फ्रिक्शन ना होता और स्पेस में यही झूला होता तो ये जिंदगी भर घूमता रहता। बोले यस कि नो? गोल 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 घूमता रहता, रहता कि नहीं रहता? हम्म, सो ये जो नेचर है बेटा, इसको हम बोलते हैं मोमेंट ऑफ इनर्शिया। अब रही बात कैलकुलेट करने की, तो कैलकुलेट कैसे करते हैं मोमेंट ऑफ इनर्शिया? अगर बेटा आपके पास ये रोटेशनल एक्सिस है और इस रोटेशनल एक्सिस से आर डिस्टेंस पर कोई मासिव बॉडी एम है, वो इसको रिवॉल्व कर रही है इस एक्सिस के अबाउट। क्लियर कि नॉट क्लियर? तो इसका रिवॉल्व रिवॉल्विंग बॉडी का जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया काउंट होगा, I is equals to mass m into बेटा रेडियस आर, आर का स्क्वायर। कुछ लोग इसको कैपिटल एम और कैपिटल आर भी ले लेते हैं। So this is called I equal to M R square. ये है मोमेंट ऑफ इनर्शिया का सबसे पहला formula, I equals to M R square. Clear कि नॉट क्लियर? ये किसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया है? एक मासिव बॉडी का, याद रखिएगा। This is moment of inertia of a massive body about any axis. Clear बेटा? Any problem? यस। सो ये मासिव बॉडी का मोमेंट ऑफ इनर्शिया है। यस, सो बात करते हैं what is moment of inertia. The moment of inertia of a rigid body about a fixed axis is defined as the sum of products of masses of particle constituting the body and square of uh, their respective distance from the axis of rotation. इतनी खतरनाक डेफिनेशन लिखी है, आपको मैं सिंपल फॉर्म में एक्सप्लेन करता हूँ। अभी आपने किसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया देखा है? एक सिंपल बॉडी का। अब आप एक रिजिड बॉडी का मोमेंट ऑफ इनर्शिया देखने की कोशिश कर रहे हैं। ये देखिए, ये आपकी रोटेशनल एक्सिस है और इस रोटेशनल एक्सिस के अबाउट एक रिजिड बॉडी, ये ले लो साहब, घुमा रहे हो आप, इसके अंदर कितने पार्टिकल हैं? M one, M two, M three, M four, M five. बोलो जी यस की नो? तो बेटा इसकी रेडियस कितनी होगी? आर वन। तो बेटा पहला पार्टिकल एम वन अपना मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना कंस्टिट्यूट करेगा? M one R one square करेगा कि नहीं करेगा? दूसरा particle I two equal to कितना कंस्टिट्यूट करेगा? M two R two square, क्योंकि जब ये पूरी बॉडी घूमेगी तो सब अपना अपना सर्कल बनाएँगे। बोलो यस कि नो? इसी तरीके से बेटा एंथ बॉडी भी अपना, सपोज ये एंथ बॉडी है तो आर एन रेडियस का अपना खुद का मोमेंट ऑफ इनर्शिया कंस्टिट्यूट करेगी। So I N equals to M N into R N square. Yes कि no? So I can say total moment of inertia I is equals to individual moment of inertia, क्योंकि स्केलर क्वांटिटी है मोमेंट ऑफ इनर्शिया, तो इसको हम ऐड कर सकते हैं I one plus I two plus I three dot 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 I N. Clear? So I equals to M one R one square, M two R two square, M three R three square dot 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 M N R N square. Clear? Sigma notation में इसको लिखा जा सकता है। सिग्मा क्या क्या बदल रहा है? एम भी बदल रहा है और आर स्क्वायर बदल रहा है। ओके, ठीक है ना। तो ये क्या है बेटा? ये है सम ऑफ प्रोडक्ट, इसको बोलते हैं एस ओ पी। सम है किसका? प्रोडक्ट्स का। किसके किसके प्रोडक्ट का? मास का और उसकी रेडियस के स्क्वायर का। It is the sum of product of mass with the square of radius. Clear? तो ये लिखा हुआ है the moment of inertia of a rigid body about a fix point. किसका? रिजिड बॉडी का बोल रहा हूँ मैं। अगर आप किसी पॉइंट मास का कहेंगे वो सिंपल एम आर स्क्वायर हो जाएगा, बट रिजिड बॉडी के लिए भैया बहुत सारे पार्टिकल हैं। About a fix axis is defined as the sum of the product. हाँ, यानी कि सारे प्रोडक्ट्स का सम, सारे प्रोडक्ट्स का सम। तो किसका sum of product? Masses of the particle constituting the body and the square of the respective distance from the axis of rotation. Clear?
So I equal to sigma variable की फॉर्म में बना दिया है तो वेरिएबल को आई सपोज करके, so I equals to sigma mass of I radius of I का स्क्वायर, अगर आप इस फॉर्म में ले रहे हैं तो ठीक है। Yes, so M I R I square यदि आप रेडियस की फॉर्म में इसको आप सिग्मा की फॉर्म में ले रहे हैं तो कर दिया गया है। सो ये हो गया आपका, इसको ऐसे भी लिखा जाता है I equals to sigma mass variable and radius variable का होल स्क्वायर, जितने पार्टिकल हैं उनका सबका निकाल देंगे। क्लियर? एनी प्रॉब्लम? चलिए, तो ये हो गया हमारे पास मोमेंट ऑफ इनर्शिया। अब इसकी हम यूनिट निकाल दें। So I is equals to, आपने देखा अगर एक पार्टिकल की बात की जाए तो एम आर स्क्वायर, मास की यूनिट क्या होती है? किलोग्राम, रेडियस की क्या होती है? Metre square. तो इसकी जो एसआई यूनिट बनेगी बेटा वो क्या बनेगी? किलोग्राम मीटर स्क्वायर। और सीजीएस यूनिट क्या बनेगी? Gram metre square. अब मैंने फिजिकल सिग्निफिकेंस तो आपको पढ़ाई दिया कि मीनिंग क्या होती है। मीनिंग फिजिकल सिग्निफिकेंस मैंने आपको बता दिया कि किसी चीज का मोमेंट ऑफ इनर्शिया अगर ज्यादा है, अगर किसी चीज का मोमेंट ऑफ इनर्शिया ज्यादा है, इसका मतलब अगर वो बॉडी रुकी हुई है तो उसे घूमने में, ओमेगा तक लाने में ज्यादा दिक्कत होगी। कैसी दिक्कत होगी? ज्यादा दिक्कत। समझ में आया? अगर किसी बॉडी का मोमेंट ऑफ इनर्शिया कम है, इसका मतलब उस बॉडी को रेस्ट से rotational motion में लाने में कम दिक्कत होगी। समझ में आया कि नहीं आया? और इसका उल्टा भी सही है, अगर वो घूम रही है तो रोकने में ज़्यादा दिक्कत होगी, और इसमें अगर वो घूम रही है तो रोकने में भी कम दिक्कत होगी। बोलो यस और नो? हम्म, ठीक है ना। मुझे बताओ बेटा शौर्य, तुम्हारे सामने एक तुम्हारे घर के बराबर बड़ी आयरन की बॉल आ गई, एक भरी हुई बॉल है और एक खोखली बॉल है, समझ गए? एक भरी हुई बॉल है और एक खोखली बॉल है, ये हॉलो बॉल है। ये बताओ ज्यादा मोमेंट ऑफ इनर्शिया किसका होगा? किसको मतलब कौन सी बॉडी ज्यादा मोमेंट ऑफ इनर्शिया लेके आएगी, किसको रोकने में ज्यादा दिक्कत होगी? बिल्कुल सही। अगर इतनी बड़ी भरी बॉल आयरन की आ जाए और वो घूमने लगे तो सोचो वो कितने लोगों का घर वर तहस नहस कर देगी, है ना बेटा?
हम्म, बल्कि हल्की बॉल का मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो होगा कम होगा और ये जल्दी रुक जाएगी, टकराए वकराएगी और ये रुक जाएगी। बट ये टकराएगी तो चीज़ों को तोड़ेगी क्योंकि बहुत खतरनाक है, मासिव बॉडी है। क्लियर कि नॉट क्लियर? हम्म, ठीक है ना। इसलिए जो हैवी गाड़ियाँ होती हैं बेटा वो ज़्यादा डिस्ट्रक्टिव होती हैं, होती कि नहीं होती बताओ? जिनके इंजन ज़्यादा हैवी होते हैं वो ज़्यादा डिस्ट्रक्टिव होती हैं, जिनका मास ज़्यादा होता है, है ना? हाँ, जिनका वेट ज़्यादा होता है। और बाकी तो तुम एनएफएस के मास्टर हो, क्यों भाई साहब? चलिए, सो, अ, वही काम बता रहा है इसमें, है ना, कि मतलब जिसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया, अच्छा एक चीज़ और इस लाइन में कही जा सकती है, जिनका मोमेंट ऑफ इनर्शिया ज़्यादा है उनको रेस्ट से मोशन में लाने में दिक्कत ज़्यादा होगी, मतलब उनको घुमाने के लिए ज़्यादा हैवी टॉर्क लगेगा। क्या लगेगा? ज़्यादा हैवी टॉर्क लगेगा। बोलो क्लियर कि नॉट क्लियर? और जिनका मास कम है, सॉरी मास नहीं, जि, जिनका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कम है उनको घुमाने के लिए कम टॉर्क लगेगा। बोले यस कि नो? हाँ, उनको घुमाने के लिए कम टॉर्क लगेगा। और जिन, जिन, जिनका मोमेंट ऑफ इनर्शिया ज़्यादा है उनको घुमाने के लिए हैवी टॉर्क लगेगा। फॉर एग्जाम्पल बेटा, दो रोलिंग चेयर है तुम्हारे यहाँ। कितनी रोलिंग चेयर है बेटा? दो। दो रोलिंग चेयर है, जैसे तुम्हारे रूम में रखी हुई है वैसे दो रोलिंग चेयर है। अब दो रोलिंग चेयर में भाई साहब, एक में बेटा मैं बैठ गया, बोलो यस और नो, मेरे को मत बैठाओ, चलो बैठा लो कोई बात नहीं, मैं बैठ गया। और एक में भाई साहब, एक में भाई साहब मौसा जी बैठ गए। समझ रहे हो क्या होने वाला है? हाँ, तो एक में मैं बैठ गया हूँ और एक में कौन बैठ गए हैं? मौसा जी बैठ गए। और भैया ये, ये आपकी चेयर वही है। अभी बताओ आप घुमाना चाहते हो, क्लियर? और कैसे घुमाना चाहते हो कि ये, ये जो चेयर है ये बेटा दो राउंड मार दे, दो राउंड मार के रुक जाए, कि एक राउंड और दो राउंड, बोलो हाँ या ना? तो बताओ ज्यादा जोर का टॉर्क यानी कि रोटेशनल इफेक्ट किसको लगाना पड़ेगा, एल वन वाली को कि एल टू वाली चेयर को? एल टू वाली चेयर को। इसमें तुमको दो तीन लोग बुलाने पड़ेंगे घुमाने के लिए, है ना? क्लियर है? क्योंकि भैया इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया बहुत ज्यादा है, हाँ या ना? क्लियर? अच्छा एक बात और बता दूं, इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कम है तो ये घूम भी जल्दी जाएगी, क्या हो जाएगी? घूम जल्दी जाएगी, बोलो यस और नो? और रुक भी जल्दी जाएगी रोकने पर, समझ आया?
और अगर इसको कैसे करके तुमने यदि घुमा लिया तो भाई साहब रोकने के लिए भी ताकत लगेगी, पता चला, ठीक ना। आराम मतलब कोई बच्चा अच्छा नहीं रोक सकता है, पता चला कोई बच्चे ने पकड़ ली चेयर तो वो, वो भी घूम जाए मौसा जी के साथ लपट करके उसी चेयर में, क्योंकि मोमेंट ऑफ इनर्शिया ज़्यादा है, समझ गए ना। तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया ज़्यादा है तो रोक, रोक, रोके को घुमाने में दिक्कत होगी और घूमे को रोकने में भी दिक्कत होगी, समझ गए, दोनों बातें हैं। तो ये जो आपको ज्योमेट्रिकल मीनिंग दी गई है, greater the moment of inertia of a body, greater is the torque required to change its state of rotation. समझ में आया बेटा? हाँ, अगर ग्रेटर मोमेंट ऑफ इनर्शिया है तो ग्रेटर टॉर्क रिक्वायर होगा, और अगर मोमेंट ऑफ इनर्शिया कम है तो कम टॉर्क रिक्वायर होगा। क्लियर कि not clear? State the factor on which moment of inertia of a body depend. बोलो, पहली चीज mass of the body, second shape and size of the body, distribution of mass and position and orientation of axis of rotation with respect to body. ये याद कर लेना, एग्जाम में आता है। बच्चों को केवल ये याद रहता है कि मास पे डिपेंड करता है, बट मास के अलावा भी अलग-अलग बातों पे, बॉडी के शेप पे, साइज पे, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मास, ठीक है ना, इन सब चीज़ों पे डिपेंड करेगा। क्लियर? क्लियर हो गया? अब आप ये भी कहेंगे कि, अ, सर शेप और साइज पे कैसे डिपेंड करता है, ये भी एक बढ़िया सी बात है। तो मैं आपको बताऊँ, जो चेयर में आप बैठते हो, आप उस चेयर में अपने पोस्चर को अलग-अलग करके देख लो, समझ गए ना। अगर आप उस चेयर में थोड़ा लेट करके देखोगे या आप खड़े होकर के चेयर को घुमाओ, आप देखना आपके र-, रोटेशन का टाइम अलग-अलग आएगा। आपके रोटेशन का टाइम क्या आएगा बेटा? अलग-अलग। क्लियर हो गया? हेलो, हाँ, तो, अ, मतलब कहने का है कि size and shape of the body and distribution of mass about the axis of rotation depend करता है, ठीक है ना, मोमेंट ऑफ इनर्शिया पर। क्लियर कि नॉट क्लियर बेटा? क्लियर कि नॉट क्लियर? और एक अगली बात है, एक्सिस ऑफ रोटेशन पे भी डिपेंड करता है। इसका तो मेरे पास एक बहुत मस्त एग्जांपल है बेटा। बचपन में आपने देखा होगा एक स्केल आता था, और उस स्केल में ऐसे कुछ होल बने रहते थे। ये छोटा होल, फिर बड़ा होल, फिर और बड़ा होल, फिर और बड़ा होल। बोलो, बने रहते नहीं बने रहते थे? और फिर हमको जब खाली टाइम मिलता था तो हम क्या करते थे? हम इन, इनमें पेंसिल फंसा करके अपनी स्केल को घुमाया करते थे। बोलो यस कि नो? तो आप रियलाइज करेगा कि हर अलग-अलग होल के रिस्पेक्ट में जो टाइप ऑफ मोशन है वो अलग-अलग आता था। मतलब अलग-अलग लेवल की डिफिकल्टी आपको देखने को मिलती थी। यस और नो? हाँ, क्लियर हो गया। तो इसलिए क्यों, क्यों? क्योंकि आपका एक्सिस ऑफ रोटेशन आप अलग-अलग कर रहे हो और एक्सिस ऑफ रोटेशन अलग-अलग होने पर जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगा वो अलग-अलग हो जाएगा। यस कि नो? हम्म, कोई दिक्कत? ओके, सो अगला टॉपिक है, हमको डिराइव करनी है energy. Okay, derive the relation between kinetic energy and moment of inertia. Kinetic energy और मोमेंट ऑफ इनर्शिया के बीच में हम रिलेशन डिराइव करने जा रहे हैं। चलिए श्योर, कैसे रिलेशन डिराइव करेंगे काइनेटिक एनर्जी और मोमेंट ऑफ इनर्शिया के बीच में? बहुत इंपॉर्टेंट रिलेशन, एग्जाम में कई बार पूछा जाता है। सो, हम डिराइव करने जा रहे हैं रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी। ठीक है बेटा, क्या डिराइव करने जा रहे हैं श्योर? डेरिवेशन किस चीज का? किस चीज का डेरिवेशन? रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी का। क्लियर है बेटा? चलिए, मान लीजिए मेरे पास ये एक बल्क बॉडी है, एक रिजिड बॉडी है, और एक रिजिड बॉडी जो है ओमेगा एंगुलर वेलोसिटी से, एक कांस्टेंट एंगुलर वेलोसिटी से मैं इसको घुमा रहा हूँ। अब यदि कांस्टेंट एंगुलर वेलोसिटी से घुमाऊंगा तो आर वन डिस्टेंस पर जो पॉइंट एम वन बैठा हुआ है उसकी लीनियर वेलोसिटी कुछ ना कुछ तो होगी। बोलो यस कि नो? और उसकी लीनियर वेलोसिटी सपोज कर लेता हूं मैं कितना, we one, क्योंकि ये जो है circular path, circular motion perform करेगा। So you know V one equals to R one omega. क्यों? V equals to R omega होता है कि नहीं होता? इधर पे एक पार्टिकल बैठा हुआ है आर, आर एन डिस्टेंस पे, सपोज आर एन मान लो, तो वो भी बेटा परफॉर्म करेगा सर्कुलर मोशन और उसकी लीनियर वेलोसिटी भी कुछ ना कुछ होगी, सपोज वी एन। बोलो यस कि नो?
अब मेरे पास, मैं जानता हूँ कि एनर्जी एक स्केलर क्वांटिटी है। सो we know कि जो टोटल काइनेटिक एनर्जी होगी, total kinetic energy K kinetic energy equals to अलग अलग पार्टिकल की kinetic energy half half M one V one square plus half M two V two square, say yes और no, plus dot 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 half M N V N square. बोलो बेटा होगा कि नहीं होगा? अलग अलग मतलब इनके सबके सम हो जाएँगे। ये क्या चल रही है बेटा? Kinetic energy of the body. अगर मैं यहाँ पे one by two M one को एम वन रह दूँ, अभी आपने देखा कि वी वन की वैल्यू क्या है, R one omega, V two की वैल्यू क्या होगी, R two omega, similarly V N की वैल्यू क्या होगी, आर एन ओमेगा, होगी कि नहीं होगी? सो आर वन ओमेगा, और क्योंकि होल स्क्वायर लगा है तो whole square whole square plus one by two M two V two square यानी कि R two square omega square plus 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 one by two M N R N square omega square. बोलो बेटा यस की नो? अगर मैं बेटा यहाँ से one by two and omega square common ले लूँ, I mean to say omega square by two common ले लूँ, अगर मैं ये ओमेगा स्क्वायर सबसे कॉमन ले लिया और वन बाई टू कॉमन ले लिया, क्लियर कि नॉट क्लियर? तो यहाँ पे M one R one square, M two R two square, M three R three square plus dot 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 M N R N square हो जाएगा कि नहीं बनेगा बेटा? यस और नो? क्या ये ओमेगा स्क्वायर बाई टू के बाजू में सिग्मा एम आर स्क्वायर बैठा हुआ कि नहीं बैठा हुआ है? हेलो, बैठा है कि नहीं बैठा? हम्म, और सिग्मा एम आर स्क्वायर को हम क्या मोमेंट ऑफ इनर्शिया बोलते हैं कि नहीं बोलते हैं? पूरी बॉडी का बोलते हैं। तो ये क्या बन जाएगा बेटा, इसको हम आई बोलते हैं। So this is I omega square by two, और you can say half I omega square. My dear, this is called rotational kinetic energy equals to half I omega square. Clear कि not clear? Half I omega square ये कहलाती है रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी। बिल्कुल सही। Any problem?
ओके दोस्तों, तो हमारा अगला टॉपिक है जिसका नाम है radius of gyration. Radius of gyration ये तो हो गया था हमारा। Yes, G Y R A T I O N, जी हाँ, G Y R A T I O N, G Y R A T I O N. इसको समझने के पहले आप कुछ ऐसे समझिए, पहले डेरिवेशन को समझो। देखो बच्चों, आपके पास एक रिजिड बॉडी है, एन पार्टिकल की रिजिड बॉडी है। आपके पास एक एन पार्टिकल की रिजिड बॉडी है जिसके अंदर पार्टिकल हैं M one, M two, M three, up to up to up to up to M N particle है। बोलो क्लियर कि नॉट क्लियर? सो आपके पास में अगर मैं कहूँ total mass of the body, total mass of the body M one plus M two plus M three plus M four dot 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 up to M N. Suppose इस टोटल बॉडी का मास है capital M, so I can say here the mass is capital M. बोलो यस कि नो? मैं इस टोटल बॉडी के मास को कैपिटल एम ले सकता हूं। अगर यदि ये बॉडी यूनिफॉर्म कंपोजिशन है बॉडी का, मतलब दाना दाना एक समान, जिसको हिंदी में बोला जाए, कैसा है बॉडी का कंपोजिशन? यूनिफॉर्म कंपोजिशन। जैसे घर में आप गेहूं पिसा के लाते हो तो आटा बनता है, तो आटे के कोई भी दो पार्टिकल बिल्कुल एक जैसे होते हैं। So I can say here M one equal to M two equal to M three, जितने भी पार्टिकल हैं सबका मास एक जैसा है, and I can say this mass is a small M. ठीक है बेटा, ओके। अब आइए देखते हैं तो हम क्या बात करते हैं मोमेंट ऑफ इनर्शिया की। So moment of inertia, total body का मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो आई बनता है बेटा, वो क्या बनता है? M one R one square plus M two R two square plus dot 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 M N R N square. बोलो बेटा बनता है कि नहीं बनता? बनता है ना? ओके। अब आपने देखा कि बॉडी का दाना दाना एक समान है, यूनिफॉर्म बॉडी है, यूनिफॉर्म कंपोजिशन की। सो आप एम वन की जगह पे, पे एम लिख सकते हैं, M R one square, M R two square, क्योंकि बॉडी यूनिफॉर्मली कंपोज्ड है तो हर जगह के पार्टिकल, जैसे आयरन से बनी है तो हर जगह का आयरन जो होगा एक ही, एक ही मास का होगा, plus M N R N square, तो एम एन तो भैया एम हो जाएगा, बस रेडियस अलग अलग होगी।
यस और नो? रेडियस का कुछ कर नहीं सकते हो क्योंकि एम वाले की रेडियस एम टू की अलग है, एम वन की अलग है, एम थ्री की अलग है, एम एन की अलग है, तो वो तो अलग होनी है। ये अपने पास आ गया बेटा। I equals to M common ले लूँ मैं, so here it is R one square plus R two square dot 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 plus R N square. ठीक है बेटा। देखिए आप I equals to M, बेटा मैं एन का मल्टीप्लाई कर देता हूँ ऊपर और एन का मल्टीप्लाई कर देता हूँ नीचे। So R one square plus R two square plus R three square plus dot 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 R N square. Clear कि नॉट क्लियर? ठीक है ये। अब एम का एन से मल्टीप्लाई करने पे क्या फर्क हो गया, क्या फायदा हो गया? आप देखिए जो टोटल मास है क्या उसको हम एम मास के एन पार्टिकल नहीं लिख सकते क्या? क्योंकि बिल्कुल fine particle small M mass के हैं, एक पार्टिकल का मास एम है तो एन पार्टिकल का मास कितना होगा? एम इंटू एन होगा कि नहीं होगा? So I can write here capital M equal to M N, yes और नो? हाँ, तो टोटल इसका जो मास है इसे हम क्या लिख सकते हैं? एम इंटू एन, और एम एन को हम लिख सकते हैं कैपिटल एम। कहिए यस कि no? So this is capital M, here R one square plus R two square plus dot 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 plus R N square divided by N. Okay कि नॉट ओके? ये क्या है बेटा? मोमेंट ऑफ इनर्शिया। अब समझिए रेडियस ऑफ गायरेशन आने वाली है। आपने देखा कि मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया अलग-अलग पार्टिकल का आपने सम ले लिया तो टोटल मोमेंट ऑफ इनर्शिया बन गया। क्लियर बेटा? आपने अलग-अलग पार्टिकल का सम लिया तो टोटल मोमेंट ऑफ इनर्शिया बन गया। देखिए मैं आपको फिर से बता रहा हूं यहाँ पे, इस एक्सिस के अबाउट आपने इस पूरी बॉडी का मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालने के लिए आपने क्या लिया, इनके अलग-अलग इंडिविजुअल पार्टिकल का मोमेंट ऑफ इनर्शिया लेकर के ऐड कर दिया। बोलिए यस कि नो? मैं इसको कहता हूं कि आप अलग-अलग पार्टिकल का मोमेंट ऑफ इनर्शिया ना लेकर के इस बॉडी का सेंटर ऑफ मास निकाल लें कि इसका पूरा सेंटर ऑफ मास कहाँ बैठता है, तो कहीं ना कहीं तो बैठता होगा ना बेटा।
तो इस पूरी बॉडी के अलग अलग पार्टिकल के मोमेंट ऑफ इनर्शिया का जो हमको फल मिलेगा, जो रिजल्ट मिलेगा, क्या वो इस मास के रोटेशन से ही उतना रिजल्ट मिल जाएगा कि नहीं मिलेगा? मिल जाएगा। यस और नो? तो इस टोटल मास की कुछ ना कुछ तो दूरी होगी यहाँ से। And that time I can say कि अगर मास m है और इसकी डिस्टेंस इसके एक्सिस से k है, so total moment of inertia equal to I equal to m k square. M is the total mass and k is called radius of gyration. Yes कि नो? तो क्या सीख रहा हमने हम कि जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया है I equal to m k square, ये इनके अलग अलग इंडिविजुअल पार्टिकल के मोमेंट ऑफ इनर्शिया के सबके सम के इक्वल है। यस और नो? तो मैं यहाँ पे जो आई है इसके प्लेस पे टोटल मास के लिए एम के स्क्वायर भी तो पुट कर सकता हूँ, क्योंकि अलग अलग निकालो चाहे सेंटर ऑफ मास पे निकालो, बात तो बराबर है। यस और नो? तो मैं यहाँ पे रिप्लेस कर देता हूँ आई की जगह m k square equals to capital M R one square plus R two square plus dot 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 R n square whole divided by N. Okay, M से एम क्या हो जाएगा? Cancel. So k square equals to R one square plus R two square plus dot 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 R n square whole divided by N. Okay, so k is the called radius of gyration और इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी? Square root of R one square R two square plus R n square upon N. Clear है बेटा? तो श्योर ध्यान से देखो, यहाँ पे तीन चीजें इन्वॉल्व हैं। बोलिए नंबर वन पे रूट, क्या इन्वॉल्व है नंबर वन पे? रूट। दूसरे नंबर पे ध्यान से देखो मीन हो रहा है, यस और नो। और तीसरे नंबर पे क्या है? स्क्वायर है। सो इसको हम क्या बोलते हैं? Root mean square value of radius. ये कौन सी वैल्यू है? रूट मीन स्क्वायर, मतलब आरएमएस वैल्यू। क्लियर? तो क्या होती है जो रेडियस ऑफ गायरेशन होती है वो इंडिविजुअल रेडियस का आरएमएस वैल्यू होती है। ओके, यस। तो जो रेडियस ऑफ गायरेशन होती है वो इंडिविजुअल रेडियस की आरएमएस वैल्यू होती है। एनी प्रॉब्लम? कोई दिक्कत?
बात कर लें यदि factors on which radius of gyration depends, तो radius of gyration, position and direction of the axis of rotation, वही जिस पर अपना मोमेंट ऑफ इनर्शिया डिपेंड कर रहा था, position and direction of axis of rotation. Second, distribution of mass, जी हाँ, तो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मास पे भी डिपेंड करती है। चलिए, तो यहाँ पे ये कंप्लीट हो जाता है हमारा, अ, आज की क्लास। अब आपको बेटा करके लाने हैं यहाँ तक के क्वेश्चंस।